नवरात्र की पहले दिन सीम योगी आदत तिनात ने मिशन शक्ती अभियान की शुरुबात की जिसका मकसद है महिलाओं को उनके खलाब होने वाले अपरात की प्रती जागरू करना मिशन शक्ती अभियान यूटूब पूरे प्रदीश में लागू किया गया है लेकिन उसका असान नोडा में भी दिखने लगा है जहां डीसीपी वरिंदा शुक्ती यानि महिला शक्ती इस अभियान की जहलक दिखाई दी नोडा में जहां डीसीपी वरिंदा शुक्ला ने महिलाओं के साथ चौपा लगाई इस कारिक्रम में हर वर्ग की महिलाओं ने हिस्सा लिया महिला सुरक्षा के मुद्धे पर खुल कर अपनी बात रखी और यहां पर ज़स बताया चारा है कि किस तरहेлов को शचक्त करा जा सकता ए उसके कई माधियम बताए गए हैं उसमें से ही मुझे यह लगता है कि महिलाओं के साथ अभी बहुत सी दिक्कत है उसमें से एक प्रॉब्लम है कि लड़कियों को जनम σε ही लड़की ना बनाया जाय उसको भेदभाव नागर जाएंगे तो उससे तो वह सारी समस्या का हल निकलेगा और क्या कहते हैं जैसे इसकूल हैं कोलीज हैं उन पर लड़के खड़े रहे हैं तो वह फोन करने से देखने से डराएंगे तूबर तक चलने वाले मिशन शक्ती कारिकरम के तहट पुलिस और जिला प्रशासन गाओं गाओं और कस्पों में जाकर महिलाओं को अपराद के खलाफ जागरुक करेगा मिशन शक्ती के तहट हर एक थाने में एक महला हेल्प डेस्क बनाई गई है इसके अलावा 57 सिद्धा इसकूटी और जागरुकता वेन भी चलाई जा रही है हमने दो दिन पहले एक जागरुकता वाहन का उतगाटन किया था जो हमारा पुलिस का वजर वाहन है जिस पे हमने एक बड़ी LED स्क्रीन लगाई है और एक बिल्कुल सरल भाशा में रिकॉर्ड की हुई लगू फिल्म है जो महिलाओं को युफ्तियों को सचेत कर रही है कि क इस तरह के चीजों से उनको बचना है और अगर उनके साथ कोई चोटी से चोटी घटना भी घटती है तो पुलिस तक सबसे सरलता से कैसे बताना है तो हमने इसके जो रुकने के स्थल थे उनको आइडेंटिफाई करने के लिए कई दिन पूर्व से बहुत इक्स्टेंसिफ कारवाई की मिशन शक्ती सेम योगी का ड्रीम प्रोजेक्ट है मकसाद न केवल प्रदेश में महिला अब राधूं की रुख थाम करना है वलकि महिलाओं को इस बारे में जागरुक लगती है लेकिन अभी भी सवाल उन तमाम महिलाओं के बारे में हैं जो जागरुक तो है लेकिन आवाज नहीं उठा पाती, ऐसे ही महिलाओं को शशक्त बनाने की कोशिश यहां से की जा रही है। विडियो जनी संदीब के साथ मनीश शरुसिया, यूज स्टेट नॉडा और अब बाद न्यूज चैनल्स की टी आरपी वे हुई कथित घुटा लेगी। क्या दर्शकों को पैसे देकर कुश न्यूज चैनल्स दे अपनी टी आरपी बढ़ाए इसका सच अब सीबी आई पता लगाएगी। टी आरपी फरजी वाड़े को लेकर उत्रप्रदेश में एक केस दर्श भुआ था जिसके बाद यूगी सरकार ने उसकी सीबी आई चार्ज की सिफारिश की थी। कमपनी के इरिजिनल डारेक्टर कमल शर्मा ने टी आरपी घुटाले को लेकर मुकदमा दर्श कराया है। आरोप लगाया गया है कि टी आरपी देने वाली कमपनी बार्ग और कुछ लोग मिलकर टी आरपी में छेड़ खारी कर रहे हैं। जिसकी वज़ा से निवेश को, ग्राह को और लोगों को काफी नुकसान हो रहा है। इस अरजी के आधार पर 18 अक्टूबर को लखनव के हज़र्श गन ठाने में FIR दर्श की गई। जिसमें अग्यात लोगों के खलाप धारा 468, 465, 433, 420, 409, 406 और 120 B के तहट केस दर्श हुआ था। इस पूरे मामले में CBI जाँच की मांग की गई थी, जिसके बाद राजे सरकार की तरप से CBI जाँच के लिए सिफारिश कर दी गई थी। और अब CBI ने इस मामले में मुकदमा दर्श कर मामले की जाँच शुरू कर दी है। इस से पहले मुंबई पुलिस की ओर से ARG, Outlier Media Limited के खलाब दोखा धड़ी, आपराधिक विश्वासघात और आपराधिक शड्यंत्र के आरोप में केस दर्श क्या गया था। मुंबई पुलिस ने इस मामले में 6 लोगों को गिरफतार भी किया है और पैसे देकर रेटिंग की फिक्सिंग का भी आरोप लगा है। मुंबई पुलिस और आरोपी टीवी चैनल की बीच इस मसले को लेकर विवाद अधालत तक भी पहुँचा। मुंबई हाई कोट में मुंबई पुलिस को 4 नमबर को सील बन जाज रिपोर्ट पेश करने का आदेश दिया है और 5 नमबर को सुनवाई की तारीख दिया। बताने कि मुंबई पुलिस ने रिपब्लिक टीवी समेथ तीन चैनलों पर टीरपी घुटाने का आरोप लगाया था। मुंबई पुलिस ने दावा किया था कि टीरपी मीटर लगने वाले घरों में लोगों को खास चैनल देखने के लिए 400 से 500 रुपे दिये गए।